सो हेलो एवरीवन, ये The Secret House का episode 11 है, लेकिन इससे पहले आप मेरे चैनल को सब्सक्राइब कर देना और वीडियो पसंद आए तो लाइक कर देना। तो हमने लास्ट पार्ट में देखा था कि मिस हान मिस्टर पार्क से मिलने रेस्टोरेंट जाती है, जहां पर जीवन था, लेकिन हम रेस्टोरेंट जाने से पहले का सीन देखते हैं, जहां पर मिस्टर यान मिस हान से कहते हैं कि अभी मिस्टर पार्क ऑफिस में आ रहे हैं और वो जीवन को भी जानता है, इसीलिए वो उसे सब सच बता देगा। जिस पर मिस हान कहती है तुम पैसे रेडी रखो, और फिर मिस हान मिस्टर पार्क को कॉल करती है और उसे सुनाने लगती है जो बातें तेही भी सुन रही थी, और वो मिस्टर पार्क का नाम भी सुन लेती है। और फिर मिस हान रेस्टोरेंट के लिए निकल जाती है और उसके पीछे पीछे तेही भी जाने लगती है। और फिर हम वही सीन देखते हैं कि रेस्टोरेंट में जब मिस हान जाती है, जहाँ पर जीवन को देखकर वहाँ से जाने लगती है, लेकिन जीवन उन्हें रोक लेता है और रोक के कहता है कि आप यहाँ पर क्या कर रही है, क्या आप इन लोगों को जानती है? जिस पर मिस हान साफ मना कर देती है। तभी तेही भी वहाँ पर पहुँच जाती है और मिस हान को बहाना मिल जाता है कि हम यहाँ पर साथ में डिनर करने आए थे। लेकिन जीवन को भी थोड़ा डाउट हो चुका था मिस हान और उन दोनों नमूनों पर। दूसरी तरफ तेही यही सवाल अपनी मोम से करती है कि आप वहाँ पर क्यों गई थी, मुझे लगता है कि आप हमसे कुछ छुपा रही है। जिस पर मिस हान कहती है ऐसा कुछ भी नहीं है। और उस दिन भी जब जीवन हॉस्पिटल में था तब उसने ये कहा था कि वो अपनी मोम को लेने जा रहा है, तब अब काफ़ी शौक हो चुकी थी। जिस पर मिस हान कहती है तो मिस हान कहती है वो कई सालों से गायब है और अचानक से मिली, इसीलिए मैं थोड़ा घबरा गई थी। दूसरी तरफ तेही को भी थोड़ा सा शक हो चुका था अपनी मोम पर। दूसरी तरफ मिनियन को डॉक्टर कहते हैं आप उनकी डोनर बनने के लिए परफेक्ट मैच नहीं है, आपको कोई और डोनर ढूंढना होगा। दूसरी तरफ जोहन जीवन को क्या मैसेज करे ये सोच रही थी, तभी वो मिनियन को देख लेती है। फिर हम इन दोनों को बात करते हुए देखते हैं, जहाँ पर मिनियन कहती है मैं भी उसकी डोनर नहीं बन पाऊंगी। तो जिस पर जोहन कहती है क्या तुम्हें सोल की मोम के बारे में पता है, क्योंकि मैं ये बात जीवन से नहीं पूछ सकती, क्योंकि अभी सोल को अपनी मोम की ज्यादा जरूरत है, शायद उनका ऑर्गन मैच हो जाए, वरना अगर देर हो गई तो सोल की तबीयत बिगड़ सकती है। जिसे सुनकर मीनिंग काफी परेशान हो जाती है। दूसरी तरफ तेयुंग अपना इंटरव्यू देख रहा था। वो इंटरव्यू ग्रैंडपा देखकर कहते हैं इसे तो एक्टर होना चाहिए था। जहाँ पर मिस गु चेयरमैन नाम की तारीफ करती है, जिस पर चेयरमैन नाम कहते हैं मैंने भी कई सारे गुनाह किए हैं, और काफी सैड होकर वहां से चले जाते हैं। दूसरी तरफ मिनिंग भी तेयुंग का इंटरव्यू देख रही थी और दूसरी तरफ मिस हान तेयुंग को उसका नया ऑफिस दिखाती है और यहाँ पर वो चेयरमैन नाम को काफी कोसने लगती है कि वो बूढ़ा जल्दी मर जाए तो काफी अच्छा है। जिस पर तेयुंग कहता है उसी की वजह से तो हमारा घर चल रहा है। तभी उसे मिनियन का कॉल आता है, जिसे देखकर वो उसे काट डालता है और ये बात मम को खटकती है, इसीलिए वो उसे कहती है कि किसका कॉल है, जिस पर वो कहता है किसी का भी नहीं। दूसरी तरफ जियोन का दोस्त उसे कहता है कि आज इतने तुम हैप्पी क्यों हो, क्या कोई गुड न्यूज़ है? जिस पर सोल कहती है, जब से जोहन से मिलकर आए हैं, तब से कुछ अजीब रिएक्ट कर रहे हैं। जब भी उनसे कोई भी बात नहीं करती, फिर भी वो अपने आप ही मुस्कुराते रहते हैं। जिस पर जीहुन का फ्रेंड कहता है, लगता है फाइनली ये दोनों एक साथ हो चुके हैं। जिस पर जीहुन उसे कहीं ज़्यादा काम देकर वहाँ से चला जाता है। दूसरी तरफ़ तेई भी अपना चेकअप करा रही थी, जहाँ पर डॉक्टर उसे कहती है, आप अभी डोनर नहीं बन सकती, क्योंकि आपका हार्ट वीक है। जो सुनकर ही काफ़ी सैड हो जाते हैं, क्योंकि उसे सोल की मदद करनी थी और साथ ही साथ जीवन की भी। दूसरी तरफ़ चेयरमैन नाम जीवन से मिलने रेस्टोरेंट जाते हैं, जहाँ पर उसका दोस्त कहता है, वो अभी नहीं है। जिस पर चेयरमैन नाम कहते हैं, उसे कहना कि वो मुझसे मिलने आए, मुझे उससे कुछ काम है। तभी मिस गु की नज़र मोम के पोस्टर पर जाती है और अपने आप से ही कहती है कि इस औरत की पोस्टर यहाँ पर क्यों लगी हुई है। और ये बात वो जीवन के दोस्त को भी कहती है, जिस पर वो कहता है, ये जीवन की मोम है। ये सुनकर वो काफ़ी ज़्यादा घबरा जाती है, क्योंकि उसे भी नहीं पता था कि ये जीवन की मोम है। दूसरी तरफ़ जीवन जोहन के लिए लंच ले जाता है, जहाँ पर जोहन जीवन से कहती है कि मीनिंग ने भी अपना चेकअप कराया था, लेकिन वो भी डोनर नहीं बन सकती। लेकिन उसके बाद से ही मीनिंग काफ़ी सैड है, जिसे सुनकर जीवन मीनिंग को कॉल करता है और कहता है, उसे कहता है कि मुझे सच में अच्छा लगा कि तुमने सोल के लिए इतना किया, लेकिन मीनिंग आगे से कॉल काट देती है और उसके बाद वो बार बार तेयुंग को कॉल लगाती है। दूसरी तरफ़ तेयुंग जोहन के पीछे पीछे था, जिस पर जोहन कहती है, अब तुम मेरा पीछा मत करो, क्योंकि अब मेरा एक बॉयफ्रेंड है जो काफ़ी केयरिंग है। और ये कहकर वो वहाँ से जाने लगती है, जिस पर तेयुंग काफ़ी गुस्सा होता है। दूसरी तरफ़ जीवन को उसका दोस्त कहता है, तुम्हें चेयरमैन नाम ने बुलाया है। दूसरी तरफ़ मिस्टर यान मिस हान से कहता है, अब सब कुछ ठीक है। तभी मिस हान को मिस गु का कॉल आता है, जो कहती है, क्या किम जोंग यून उस लॉयर की मोम है, यानी कि जीवन की मोम है? ये बात मुझे पता चली तो मैं काफ़ी हैरान हूँ और मैं अपने साथ मोम का पोस्टर भी लेकर आई हूँ। तो क्या मैं चेयरमैन नाम और उस लॉयर यानी कि जीवन को सब कुछ सच बता दूँ? जिस पर मिस हान कहती है, तुम्हें जो करना है वो करो। पर वो कहती है, ठीक है, वैसे भी चेयरमैन नाम आज जीवन को अपने घर पर इनवाइट किया है तो यहाँ पर ही मैं सब कुछ सच बता दूँगी। जिसे सुनकर मिस हान के तो होश उड़ जाते हैं और वो सीधा घर के लिए निकल जाती है। दूसरी तरफ़ मिनियंग भी चेयरमैन नाम के घर पर आई थी तेयुंग से मिलने के लिए। तभी वहाँ पर तेयुंग भी पहुँच जाता है और यहाँ पर मिनिंग फिर से अपना ऑर्गन डोनेट करने की बात करती है कि तभी वहाँ पर जियोन भी आ जाता है और मिस हान भी पहुँच जाती है और उन लोगों की बातें सुनने लगते हैं कि जहाँ पर तेयुंग काफ़ी गुस्से से कहता है, अगर वो बीमार है तो मैं इसमें क्या करूँ? जिस पर मिनियंग के मुँह से निकल जाता है क्योंकि वो तुम्हारी बेटी है और ये सुनकर वो तीनों शौक हो जाते हैं और यहीं पर ही ये पार्ट खत्म होता है। एपिसोड ट्वेल्व की स्टार्टिंग में देखते हैं कि मिनियंग सबको सच बता देती है कि सोल तेयुंग की बेटी है और ये बात सुनकर मिस हान मिन्यूंग के पास आकर कहती है, ये लड़की झूठ बोल रही है, अब ये कामयाब हो चुका है तो फिर से तुम इसके पास आ चुकी हो ताकि उससे पैसे ऐंठ सको, और तुम्हारी हिम्मत कैसे हुई इतना बड़ा झूठ बोलने की। जिस पर जीवन कहता है, मेरी बहन कभी झूठ नहीं बोलती, और ये तो मैं भी जानना चाहता था कि कौन इतना बुज़दिल इंसान है जो अपनी बेटी की शक्ल तक नहीं देखी, और आज पता चला कि वो कायर तू है। और गुस्से से उसका कॉलर पकड़ कर कहता है, तुम जानते हो कि मेरी बहन ने कितनी मुश्किलें झेली है और तुम ऐसे जी रहे हो जैसे कुछ हुआ ही ना हो। जिस पर मिस हान तेयुंग को अंदर ले जाती है। अंदर जाकर मिस हान तेयुंग को कहती है, वो लड़की बोल रही थी, क्या वो सब सच है या फिर झूठ? जिस पर तेयुंग कहता है, वो सब झूठ है। जिस पर मिस हान कहती है, अगर वो सच भी हुआ तो अभी मैं सब कुछ संभाल लूंगी। दूसरी तरफ जीवन चुपचाप मिन्यूंग के पीछे पीछे चल रहा था और मिन्यूंग जीवन से आग भी नहीं मिला रही थी। दूसरी तरफ तेयुंग अपने आप को समझा रहा था कि ये सब कुछ झूठ है। दूसरी तरफ मिस हान तो उल्टा ही सोच रही थी, उसे लगता है कि वो पहले तो गायब हो गई और फिर दोबारा से मेरी बेटी की ज़िंदगी में आकर उसे कहती है कि सोल उसकी बेटी है, ये सब प्लान करके आई थी। तभी वहाँ पर मिस गु आकर फिर से मिस हान का दिमाग खाने लगती है। वो पोस्टर दिखाकर कहती है कि वो उसे कहती है कि मुझे तुम्हारी होटल शिप की मेंबरशिप चाहिए। जिस पर मिस हान कहती है, तुम भी इन सब में शामिल थी और मेरे पास सबूत भी है। जिस पर मिस गु कहती है, वो तो आपके ऑर्डर्स थे। मिस हान कहती है, मैंने तुम्हें कहा था कि मरे हुए को किम जुन युंग बना दो। जिस पर मिस गु कहती है, वो तो मैं तुम्हारे लिए काम आसान कर रही थी और अगली बार ब्लैकमेल करने से पहले सोच लेना कि उन सब में तुम भी शामिल थी। दूसरी तरफ जीवन सोल के पास बैठकर वही सारी बातें याद कर रहा था। नेक्स्ट डे जोहन हॉस्पिटल जाने के लिए रेडी हो रही थी, तभी उसकी मॉम कहती है, आजकल तुम खाना ठीक से नहीं खाती हो, क्या तुम्हें कहीं किसी से प्यार तो नहीं हो गया ना? जिसे सुनकर डैड कहते हैं, कहीं वो जीवन तो नहीं। लेकिन जोहन को तभी चेयरमैन नाम का कॉल आता है और वो जोहन के परिवार को डिनर पर इनवाइट करते हैं। दूसरी तरफ मिस हान चेयरमैन नाम को समझा रही थी कि उन लोगों को रेस्टोरेंट में खाना खिलाकर वहीं से अलविदा कह देते, घर पर बुलाने की क्या ज़रूरत थी। जिस पर चेयरमैन नाम गुस्सा होते हैं और कहते हैं, उसने मेरी जान बचाई है तो मैं क्या उसे घर पर इनवाइट भी नहीं कर सकता हूँ। और फिर चेयरमैन नाम तेयुंग से कहते हैं, तुम इतने परेशान क्यों हो और तुम्हें जोहन कैसी लगती है, मैं उसे तुम्हारी वाइफ बनाना चाहता हूँ। जिस पर तेयुंग कहता है, मुझे वो बहुत पसंद है। जिस पर चेयरमैन नाम कहते हैं, मैं पूरी कोशिश करूँगा तुम दोनों को एक करने की। दूसरी तरफ जोहन जीवन के घर पर जाती है, जहाँ पर जीवन नहीं था, वहाँ पर सोल थी और वो कहती है, क्या वो आपको भी बताकर नहीं गए हैं कि कहाँ पर गए हैं। जिस पर सोल कहती है, मेरे पापा भी ना अपनी गर्लफ्रेंड को तो बताना चाहिए कि वो कहाँ पर गए हैं। जिस पर जोहन कहती है, क्या तुम्हें पता चल गया? जिस पर सोल कहती है, उन्होंने तो कुछ भी नहीं बताया, बल्कि उसकी चेहरे की खुशी देखकर मुझे सब कुछ पता चल गया। जिसे सुनकर जोहन काफी हैप्पी होती है। जिस पर सोल कहती है, और आपकी खुशी देखकर तो और भी ज्यादा पक्का हो गया। दूसरी तरफ जियोन मिन्यूंग के पास आकर कहता है, तुम मेरे साथ घर पर चलो, मैं अब तुम्हें अकेला नहीं छोड़ूंगा। जिस पर मिन्यूंग मना करती है। जिस पर जियोन गुस्सा करता है कि तुम नौ सालों से अकेले रह रही हो। जिस पर मिन्यूंग कहती है, मैं तुम पर बोझ नहीं बनना चाहती। जिस पर जियोन कहता है, कौन कहता है कि तुम मुझ पर बोझ हो। अगर कल को मेरे साथ कुछ ऐसा हो गया तो क्या तुम मुझे अकेला छोड़ दोगी? नहीं ना। तो क्या तुम सोल और मेरे लिए इतना भी नहीं कर सकती? दूसरी तरफ़ तेयुंग का असिस्टेंट तेयुंग को सोल की सारी जानकारी निकालकर उसे देता है। वो कहता है कि उसके जन्म के बाद उसके मामा ने उसे अडॉप्ट कर लिया था। दूसरी तरफ़ मिस्टर यान मिस हान को कहते हैं मिन्यू जियोन के साथ रहने आ गई है, जिसे सुनकर मिस हान कहीं पर जाने लगती है। फिर नेक्स्ट सीन में हम जीवन को ऑफ़िस में देखते हैं, जहाँ पर उसका दोस्त उसे जोहन के नाम पर उसे चिढ़ा रहा था। दूसरी तरफ़ मिन्यू जीवन के रेस्टोरेंट में थी, जहाँ पर मिस हान आकर मिन्यू को एक चाटा लगा देती है और कहती है, मुझे पता था कि तुम पहले से ही बेशर्म हो, इसलिए तो एक नाजायज बच्चा लेकर घूम रही हो और उस बच्चे को मेरे बेटे का नाम दे रही हो। जिस पर मिन्यू कहती है, नाजायज से ज़्यादा मुझे इस पर गुस्सा आ रहा है कि वो आप जैसी औरत की पोती है। जिस पर मिस हान उसे कहती है, तुम मेरे बेटे से दूर रहो वरना अच्छा नहीं होगा। जिस पर मिन्यू कहती है, मैं उसे नहीं छोड़ूँगी, जब तक सोल ठीक नहीं हो जाती तब तक मैं उसे नहीं छोड़ूँगी। तभी वहाँ पर तेयुंग आकर मोम को शांत कराता है और मिस हान को वहाँ से जाने को कहता है। दूसरी तरफ़ तेयुंग कहता है, तुम यहाँ पर इतने सालों बाद क्यों वापस आई हो? जिस पर मिन्यूंग कहती है, सोल को किडनी की ज़रूरत है, इसीलिए उसकी सर्जरी के लिए फैमिली मेंबर का कोई डोनर चाहिए, इसीलिए तुम्हारे पास आई हूँ। जिस पर तेयुंग कहता है, वो मेरी फैमिली नहीं है। जिस पर मिन्यूंग कहती है, ये तुम बात अच्छी तरीके से जानते हो, इसीलिए तो यहाँ पर खड़े हो कि वो तुम्हारी ही बेटी है। जिस पर तेयुंग कहता है, तुम अपनी ये बकवास बंद करो और मेरे रास्ते में कभी मत आना। जिस पर मिन्यूंग कहती है, मुझे पता है इंडोर्समेंट से पहले ही तुम्हारा इंटरव्यू लिया जाएगा, क्या उसमें मैं तुम्हारा सब सच बता दूं? और उनमें तो एथिक्स भी आते हैं। जिस पर तेयुंग कहता है, तुम चाहे जो भी कहो, कोई भी तुम पर यकीन नहीं करेगा। जिस पर मिन्यूंग कहती है, कोई यकीन करे या ना करे, लेकिन रिपोर्टर्स इस न्यूज़ से तुम्हारी इज्जत की धज्जियां उड़ा देंगे। जिस पर तेयुंग काफी गुस्सा हो जाता है। जिस पर मिन्यूंग कहती है, अगर तुमने मेरी मदद नहीं की तो मैं तुम्हारी ऐसी हालत करूंगी ना तुम पॉलिटिशियन बन पाओगे और ना ही कुछ और। दूसरी तरफ जोहन के डैड चेयरमैन नाम के घर पर जाने के लिए मना कर रहे थे, लेकिन मोम बार बार जिद कर रही थी, जिससे वो मान जाते हैं। दूसरी तरफ जब जीवन मिन्यूंग को घर पर लाती है तो सोल काफी हैप्पी होती है कि अब से मिन्यूंग यहीं पर रहेगी। जहाँ पर सोल कहती है, मुझे खाना बनाना भी आता है तो आपको चिंता करने की कोई ज़रूरत नहीं। दूसरी तरफ तेयुंग अलग से परेशान था मिन्यूंग की बातों से। तभी वहाँ पर जोहन आती है तो तेयुंग कहता है, ग्रैंडपा ने तुम्हें घर पर इनवाइट किया है तो मैं तुम्हें लेने आया हूँ। दूसरी तरफ मिस गु तेही से कहती है कि आप जीवन को जानती हो? जिस पर तेही कहती है, हाँ मैं जानती हूँ, लेकिन आपको क्या काम है? जिस पर वो कहती है, मैंने मैंने बस उसकी मोम का पोस्टर देखा था इसलिए मैं जानना चाहती हूँ कि उनके साथ हुआ क्या था। जिस पर तही उसे अच्छा खासा सुना देती है और कहती है, आप एक केयर टेकर हैं तो आप प्लीज़ घर पर जाइए, क्योंकि यहाँ पर कुछ गेस्ट आने वाले हैं और आपको हर बार मेरे ग्रैंडपा के साथ चिपकने की ज़रूरत नहीं है। दूसरी तरफ चेयरमैन नाम डिनर पर जोहन की डेट से जोहन का हाथ मांग रहे थे, लेकिन तभी जोहन कहती है, मेरा एक बॉयफ्रेंड है। लेकिन जोहन के डेट काफ़ी घबराए हुए थे और उन्हें पसीना आ रहा था। जोहन तो डिनर की जगह पर जीवन से बातें कर रही थी फ़ोन पे। तभी वहाँ पर जीवन आ जाता है, जिस पर मिस हान कहती है, वो यहाँ पर क्या कर रहा है? जिस पर ग्रैंडपा कहते हैं, उसे मैंने बुलाया है। और जीवन आकर कहता है, आपको मुझसे क्या काम था? जिस पर ग्रैंडपा कहते हैं, मैं अपने पापों का प्रायश्चित करना चाहता हूँ, इसीलिए मैं उसे ये बताना चाहता हूँ कि जिस रात को उसकी मम गायब हो गई थी उस रात क्या हुआ था। और ये सुन के इस हान के साथ साथ जोहन के डेट के होश उड़ जाते हैं और उनके हाथ से कप गिर जाता है। और यहीं पर यह पार्ट खत्म होता है। Thanks for watching.